Hello friends, तो लास्ट एपिसोड में आप लोगों ने देखा था लूफी ने डोफ्लामिंगो को हरा दिया था और पूरी ड्रेसरोजा खुश हो जाती है। अब आइए शुरू करते हैं। ड्रेसरोजा के लोग खुशी के मारे झूम उठते हैं क्योंकि अब डोफ्लामिंगो हार चुका होता है। इसके बाद हमें साबो और बर्गस दिखाए जाते हैं, जहां पर साबो ने बर्गस की हालत खराब कर दी होती है और साबो वहां से जा रहा होता है। लेकिन तभी बर्गस बोलता है कि मुझे मारोगे नहीं? साबो बोलता है कि नहीं। जिसके बाद बर्गस उससे बोलता है कि तुम्हारा भाई बहुत दयालु था, जब हमारे कैप्टन ने उसे बनारो आइलैंड पर हराया था तो उसने कुछ बोला था, क्या तुम सुनना चाहोगे? तो साबो रुक जाता है। इसके बाद हमें दिखाई जाती है क्वाला, जो कि साबो को फोन मिला रही होती है, लेकिन साबो उसका जवाब नहीं दे रहा होता है। हमें फिर दोबारा बर्गस दिखाया जाता है जो बोलता है कि जब तुम ये बात सुनोगे तो तुम्हें भी हंसी आएगी। वो समझ गया था कि उसका मरना तय है, तो उसने हमसे बोला कि ये बात उसके भाइयों को ना बताएं। एस जानता था कि अगर उसे नेवी पकड़ेगी तो वो उसका 100% यूज करेगी। जिसके बाद साबो बोलता है अपना मुंह बंद रखो, लेकिन बर्गस तब भी नहीं रुकता है। वो बोलता है कि तुमने फ्लेयर फ्लेयर फ्रूट खा लिया है, लेकिन मैं तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ूंगा, मैं तुम्हें जान से मार दूंगा और तुम्हारा फ्रूट ले लूंगा, क्योंकि मैं फ्रूट की हंटिंग पर निकला हूं और अगर मैं खाली हाथ वापस जाता हूं तो ये मेरी बेइज्जती होगी। तब भी साबो बर्गस का कुछ नहीं करता है। तो बर्गस बोलता है कि तुम कैसे भाई हो, जब तुम्हारे भाई को तुम्हारी जरूरत थी तब तुम कहीं पर सो रहे थे, कुछ कर रहे थे, तुम कैसे भाई हो? अब उसे गुस्सा आ जाता है क्योंकि बर्गस अपनी चाकू से साबो के ऊपर हमला कर देता है, जिसके बाद साबो अपने फायर फीस्ट अटैक से बर्गस को मसल देता है। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि जो नेवी के सोल्जर्स होते हैं अब वो डोंक्यूजॉट फैमिली को एक एक करके गिरफ्त में ले रहे होते हैं। फिर हमें दिखाया जाता है साय, जो बोलता है कि इतने बेहतरीन पायरेट क्रू का ये हाल हुआ है और बेबी फाइव अब उसके साथ रहने वाली है। इसके बाद नेवी अपने वीडियो स्नेल का यूज करती है। ड्रेसरोजा की जो पड़ोसी तीन कंट्रियां होती हैं वहां पर ब्रॉडकास्ट किया जाता है। जिसके बाद मायनार्ड बोलता है कि सुनिए, मैं हूं नेवी का वाइस एडमिरल मायनार्ड और मैं ड्रेसरोजा से आपसे बात कर रहा हूं। आप देख सकते हो कि पूरा ड्रेसरोजा तबाह हो चुका है।
डोंक्यूजॉट डोफ्लामिंगो जो कि एक सिचिबुकाई है, उसने इस कंट्री की ये हालत करी है और ये मैं आपको बताने वाला हूं। इसके बाद हमें दिखाया जाता है किंग रिकू जो कि पब्लिक से बोल रहा होता है कि अब मैं राजा नहीं बनना चाहता हूं, लेकिन पब्लिक कहां मानने वाली, वो बोलती है कि किंग रिकू आप ही राजा बनोगे चाहे कुछ भी हो जाए। तो वो लोग उसे राजा बनवाने के लिए फिर दोबारा मना लेते हैं। इसके बाद वहां पर आता है फुजितोरा और वो बोलता है कि डोफ्लामिंगो ने यहां पर तबाही मचाई है। किंग रिकू सर, मैं नहीं चाहता हूं कि ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप अपने ऊपर ले लो। डोफ्लामिंगो को यहां का राजा सिचिबुकाई सिस्टम ने बनाया है और सिचिबुकाई सिस्टम सीधा वर्ल्ड गवर्नमेंट के अंडर में आता है। मैं तहे दिल से आपसे और ड्रेसरोजा के वासियों से माफी मांगता हूं। वो अपना सर झुका देता है। ये देखकर जितने लोग वहां पर खड़े होते हैं, जो ब्रॉडकास्ट देख रहे होते हैं, उनकी आंखें बाहर निकल जाती हैं कि नेवी का एडमिरल उनसे माफी मांग रहा है, वो भी सर झुका के माफी मांग रहा है। ये पूरी, ये पूरे इतिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ था कि नेवी जनता से माफी मांग रही हो, लेकिन फुजितोरा ने ये कर दिखाया। किंग रिकू फुजितोरा से बोलता है उठ जाओ, अपना सर उठाओ, लेकिन फुजितोरा नहीं उठाता है। किंग रिकू बोलता है कि पूरी दुनिया तुम्हें देख रही है, लेकिन फिर भी फुजितोरा नहीं उठता है। जिसके बाद किंग रिकू को समझ में आता है और वो बोलता है कि क्या तुमने इस वजह से डोफ्लामिंगो को हाथ नहीं लगाया? फुजितोरा बोलता है कि हाँ, दुनिया को सच्चाई के बारे में पता पड़ना चाहिए कि हम लोग हैं वो जो सिचिबुकाई को उनकी मन की करने देते हैं, इसलिए हम या मैं कैसे उनके ऊपर स्वॉर्ड उठा सकते हैं, क्योंकि ऐसे हमारी जस्टिस की बदनामी होगी। इस कंट्री ने इस बैटल को जीता है पायरेट्स की मदद से, वॉरियर्स की मदद से और सिटीजन्स की मदद से। जिसके बाद फुजितोरा खड़ा हो जाता है और इसके बाद किंग रिकू टैंक से बोलता है कि सुनो, नेवी की एक अपनी पोजीशन है जिसका हमें सम्मान करना चाहिए, तो जितने भी पायरेट्स और वॉरियर हैं उन्हें जाकर कहीं पे छुपा दो। इसके बाद हमें दिखाए जाते हैं उसोप लोग जो कि लूफी को ढूंढ रहे होते हैं। फिर हमें दिखाया जाता है कायरोज जो कि टोंटाटा वालों से बोलता है कि अब यहां पर हमारा सफर खत्म होता है और जो हमारा ग्रुप है आज मैं इसको डिसबैंड करता हूं, लेकिन तुम लोग हमारी मदद करते रहना और इस ड्रेसरोजा को ड्रेसरोजा जैसे पहले था वैसा ही बना दो। इसके बाद हमें दिखाया जाता है मारीजो, और मारीजो में होता है अकाइनु, जो कि फाइव एल्डर से बात कर रहा होता है और उनसे बोलता है कि सिची बुकाई पद से डोफ्लामिंगो ने इस्तीफा दे दिया है, तो ये झूठी खबर है और इसे फैलाने में आप लोगों ने उनकी मदद करी है। ऊपर से ऑर्डर आए, डोफ्लामिंगो पर इतनी मेहरबानी क्यों? जिसके बाद फाइव एल्डर्स बोलते हैं कि जो नेवी है वो पब्लिक के लिए है, लेकिन नेवी वर्ल्ड गवर्नमेंट के अंडर में ही आती है। वैसे भी ये केस हम लोग हैंडल नहीं कर रहे हैं, ये सारा केस साइपर पोल संभाल रही है। जिसके बाद अकाइनु बोलता है कि ये बोलो ना कि तुम लोग भी सेलेस्टियल ड्रैगन्स के पालतू हो। जिसके बाद वो लोग बोलते हैं जुबान संभाल के अकाइनु, तुम इसे बेइज्जती कहते हो, जरा ध्यान से देखो, आओकी जी ने नेवी को छोड़ दिया, ब्लैक बियर्ड से हाथ मिला लिया। जिसके बाद अकाइनु बोलता है कि मुझे इससे कुछ भी लेना देना नहीं है, वो कहाँ है, क्या कर रहा है, मुझे फर्क नहीं पड़ता। जिसके बाद एक ऑफिसर भागते हुए आता है और अकाइनु से बोलता है कि ड्रेस रोजा पूरा तबाह हो चुका है और मुगीवारा और लॉ ने मिलकर डोफ्लामिंगो को हरा दिया है। ये सुनकर उसका मुंह एकदम कटोरी की तरह बन जाता है। लॉ और लूफी ने मिलकर डोफी को हराया है, ये खबर पूरी दुनिया में फैल जाती है। तो हमें दिखाई जाती है ज्वेलरी बोने, जो इस खबर को पढ़ती है और खुश हो जाती है। फिर हमें दिखाया जाता है मैड मॉन्क उरोग, जिसकी हालत खराब होती है, शायद किसी ने मार लगाई है, और तभी उसकी नजर एक अजीब सी परछाई के ऊपर पड़ती है। इसके बाद हमें दिखाया जाता है यूस्टास किड, बाजिल हॉकिंस और स्क्रैचमैन आपो, जो इस न्यूज को पढ़ते हैं और वो समझ जाते हैं कि लॉ और लूफी काइडो को टारगेट करने वाले हैं, लेकिन किड का प्लान बहुत अलग होता है, वो शैंक्स को टारगेट करने वाला है। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कैपॉन गैंग बैजी, जो कि ये न्यूज़ पढ़कर खुश होता है, लेकिन उसको एक टास्क मिला है कि उसे सीजर को किसी भी कीमत पर पकड़ना है। इसके बाद अकाइनु का फोन फुजीतोरा के पास आता है और अकाइनु फुजीतोरा से बोलता है, तुम मुझे बेवकूफ बन के दिखा रहे हो, तुम्हें पता है तुमने कितनी इंपॉर्टेंट बात बोल दी है कि ये सारी चीजें मेरी आंखों के सामने हुई है, तुम ये बोलने से पहले मुझे बता नहीं सकते थे। फुजीतोरा बोलता है कि अगर मैं तुम्हें बता देता तो तुम पूरी रिपोर्ट ही चेंज कर देते, मैंने सही कहा ना?
इसके बाद हमें एक छोटी सी कन्वर्सेशन दिखाई जाती है स्मोकर और फुजीतोरा के बीच में। स्मोकर बोलता है कि मैं सिचिबुकाई सिस्टम को खत्म करना चाहता हूं, क्योंकि दो साल पहले अलाबास्ता में क्रोकोडाइल ने अपना असली चेहरा दिखाया था। वो तो अच्छी बात है कि वहां पर मुगीवारा था, उसने क्रोकोडाइल को हरा दिया, लेकिन वर्ल्ड गवर्नमेंट ने बोला कि ये काम हमने किया है, अगर वो वहां पर नहीं होता तो अलाबास्ता का हाल भी ड्रेसरोजा की तरह ही होता। इसके बाद हमें स्मोकर दिखाया जाता है जो न्यूज़पेपर पढ़ रहा होता है और उसमें लिखा होता है कि मुगीवारा और लॉ ने मिलकर डोफी को हरा दिया है और ये वो पढ़कर बहुत ज्यादा खुश होता है। इसके बाद आकीन्यू फुजीतोरा से बोलता है कि हमें कवर अप करना पड़ता है क्योंकि वर्ल्ड गवर्नमेंट हमारी बॉस है और उन्होंने सिचिबुकाई सिस्टम को हायर किया है। और एक बात जान लो कि सिचिबुकाई भी एक ब्रांच है नेवी की। तो फुजीतोरा बोलता है कि अगर ये नेवी की ब्रांच है तो हम अपनी गलती मान क्यों नहीं लेते हैं और किस्सा यहीं पर खत्म कर देते हैं। आकिन्यू बोलता है तुम्हें पता है कि तुम्हारे एक फैसले की वजह से कितनी बदनामी हो रही है हमारे जस्टिस की। आकेन्यू फिर एक बात बोलता है कि तुमने हगा है, अब तुम ही समेटोगे। जब तक तुम लॉ और मुगीवारा का सर लाकर मुझे नहीं दोगे, जब तक तुम पूरी दुनिया के किसी भी नेवी के बेस में अपना कदम नहीं रख सकते हो। फुजीतोरा बोलता है कि मैं भी यही सुनना चाहता था, और यहीं पर फोन कट हो जाता है। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि कायरोज, लूफी ये सब जो है कायरोज के घर पर आराम कर रहे होते हैं और फिर वहां पर साबो आता है। तो साबो निको रॉबिन, जोरो और फ्रैंकी को अपनी स्टोरी बताता है कि आखिरकार कैसे वो भाई बना और कैसे वो यहां तक पहुंच गया। तो साबो अपनी बोट बनाता है, उसमें बैठकर निकल जाता है। जैसा कि आप लोग जानते हो, सेलेस्टियल ड्रैगन एक तोप का गोला साबो की बोट पर मारता है, लेकिन साबो उसे झेल जाता है। उसके बाद वो एक और तोप का गोला मारता है जिसे साबो नहीं झेल पाता है। वो पानी में डूबने ही वाला होता है कि ड्रैगन उसका हाथ पकड़कर उसे खींच लेता है। इस बम्बार्डमेंट के दौरान ही साबो को अपनी आंख का स्कार मिलता है। तो ड्रैगन और इवांको उसका ख्याल रखते हैं। साबो होश में आता है तो साबो को इतना पता होता है कि मुझे अपने घर नहीं जाना है, लेकिन उसकी याददाश्त अब जा चुकी होती है। इसके बाद हमें दिखाया जाता है रॉयल प्लेस, जहां पर वॉरियर्स का रहने का बंदोबस्त किया जाता है, उनके खाने की व्यवस्था करी जाती है। और फिर दोबारा हमें साबो की बैक स्टोरी दिखाई जाती है कि अब वो रिवोल्यूशनरी आर्मी के ठिकाने पर होता है, वहां पर वो अपनी ट्रेनिंग कर रहा होता है।
बार्थोलोमियो कुमा से पंगा ले लेता है, लेकिन कुमा तो कुमा ही, वो उसे मसल देता है। वो फिर दोबारा कुमा को चैलेंज करता है, लेकिन वो कुमा के ऊपर हमला करता है तो उसके पीछे ड्रैगन खड़ा होता है, तो वो ड्रैगन से पंगा ले लेता है, लेकिन वो भूल जाता है कि वो ऐसे ही नहीं दुनिया का मोस्ट वांटेड मैन है, वो एक थप्पड़ में ही उसे बेहोश कर देता है। लेकिन साबो की बॉडी बहुत ही कमाल की होती है, वो जैसे जैसे बड़ा हो रहा होता है वो ताकतवर हो रहा होता है। इसके बाद एक दिन न्यूज़पेपर में खबर छपती है कि एक बंदा है जिसका नाम है पोर्टगेज डी एस, जो कि काफी ज्यादा पावरफुल है और उसने सिचिबुकाई सिस्टम, सिचिबुकाई बनने से मना कर दिया है। और वहां पर साबो को एस का बस एस याद आता है, पूरे नाम का बस एस याद आता है। और इसके बाद वो बताता है कि फिर एक चीज हुई जो कि बड़ी ही गंदी थी, लेकिन उसी चीज ने मेरी याददाश्त को ट्रिगर कर दिया। और यहीं पर एपिसोड खत्म हो जाता है। मिलता हूं नेक्स्ट video में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, कोरोना से सावधान, गुड बाय।